Hello, welcome back to my YouTube channel India Education pathshala में आपका स्वागत है। चलिए प्लस प्रश्नों की श्रृंखला को हम आगे बढ़ा रहे हैं। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैं आपको देते जा रहा हूं और इस वीडियो में भी मैंने बहुत ही अच्छे क्वेश्चन क्वेश्चनों का जो निचोड़ है आपके लिए प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए, जो हिंदी पेडागोजी है, हिंदू पेडागोजी में पूछे जाने वाले क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मैं लेकर आया हूँ। कृपया इस वीडियो को पूरा देखें, अंत तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है, उद्देश्यनिष्ठ मूल्यांकन की विशेषताएं नहीं हैं। तो इनमें से चारों में से आपको छांट कर बताना है कि उद्देश्यनिष्ठ मूल्यांकन की विशेषता नहीं है। तो इसका जो पहला ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है व्यापकता और व्यापकता और व्यवहारिकता। दूसरा है आपके पास में विश्वसनीयता और वैधता, वास्तुनिष्ठता और विभेदिकारी विभेदकारी, या चौथा होगा अव्यवहारिता और वैधता। चलिए इन चारों में से उस आपको उत्तर बताना है। तो जो इसका उत्तर हो जाएगा यहाँ पे, ये उत्तर हो जाएगा अव्यवहारिता और वैधता, उद्देश्यनिष्ठ मूल्यांकन की विशेषता नहीं है। अगला क्वेश्चन को समझते हैं और उत्तर देते हैं। उपचारात्मक शिक्षण की सफलता निर्भर करती है। तो बताना है आपको उपचारात्मक शिक्षण की सफलता निर्भर करती है। तो इन चारों ऑप्शनों को पढ़ेंगे हम। पहला ऑप्शन देखते हैं समय व अवधि पर, दूसरा देखते हैं समस्याओं के कारणों की सही पहचान पर, तीसरा ऑप्शन है उपचारात्मक शिक्षण की सामग्री पर, चौथा है भाषिक नियमों के ज्ञान पर। तो यहाँ पे आंसर आपको देना होगा कि क्या है आंसर। तो इसका जो आंसर हो जाएगा समस्याओं के कारणों की सही पहचान पर। उपचारात्मक शिक्षण हम जब दे सकते हैं बच्चे को जब समस्या और उसकी कठिनाइयों का पता चल गया है, गलतियों का पता चल गया है, उसके बाद में उपचारात्मक शिक्षण दिया जाता है। पहले निदानात्मक शिक्षण दिया जाता है, उसके बाद में उपचारात्मक शिक्षण उसको दिया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। अगला क्वेश्चन में देखते हैं हम, आदर्श वाचन के पश्चात कौन सा वाचन आवश्यक रूप से किया जाना चाहिए। आदर्श वाचन के बाद कौन सा वाचन किया जाना चाहिए, यहाँ पे आपको बताना है आंसर। तो आदर्श वाचन के बाद में तीनों पढ़ेंगे हम, विश्वास वाचन, संज्ञेय वाचन या फिर अनुकरण वाचन या काव्य वाचन। तो उत्तर जो हो जाएगा इसका, ये हो जाएगा अनुकरण वाचन। अनुकरण वाचन किया जाता है आदर्श वाचन के बाद में। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से लिखना सिखाते समय अध्यापक को किस बात को ध्यान में रखना चाहिए। लिखना सिखाते समय किस बात का ध्यान रखना है आपको। देखिए, पहला तो छात्रों के बैठने का ढंग उपयुक्त हो, दूसरा लिखने में सर्व सर्वप्रथम वर्णमाला का अभ्यास कराना चाहिए, या फिर अध्यापक को स्वयं आदर्श लेखन बच्चों के समझ प्रस्तुत करना चाहिए, या फिर चौथा है छात्रों के बैठने का ढंग उपयुक्त हो, लिखने में सर्वप्रथम वर्णमाला का अभ्यास कराना चाहिए, एवं अध्यापक को स्वयं आदर्श लेखन बच्चों के समझ प्रस्तुत करना चाहिए, मतलब तीनों। तो यहाँ पे आपको बताना बताना है कि अगर जो।
अध्यापक है उसको लिखना सिखाना है तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखना होगा। कौन सी? छात्रों की बैठने का ढंग उपयुक्त हो। फिर दूसरी बात, लिखने में, लिखने में क्या हो, लिखने में सर्वप्रथम वर्णमाला का प्रयोग हो, ठीक है, अभ्यास हो, और अध्यापक को स्वयं आदर्श लेखन बच्चों के समक्ष प्रस्तुत करना चाहिए, ठीक है। तो ये इसका आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा। तीनों ही चीज़ करना आपको आवश्यक हो जाएगा इन बातों में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से मनुष्य को अपने दैनिक जीवन में सबसे अधिक क्रिया कौन सी कर, करनी पड़ती है? मनुष्य का दैनिक जीवन है तो सबसे ज़्यादा क्रिया कौन सी करना पड़ता है? बोलना पड़ता है या लिखना पड़ता है या सुनना पड़ता है या पढ़ना पड़ता है? इन चारों कौशलों में आपको बता दूं कि सबसे ज़्यादा वो प्रक्रिया है कौन सी? सुनने की प्रक्रिया सबसे ज़्यादा करनी होती है। बोलोगे कम आप, लिखोगे कम आप, पढ़ोगे कम आप, परंतु सबसे ज़्यादा आप क्या करोगे? सुनने की प्रक्रिया करोगे। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस बोली में कृष्ण काव्य और रीतिकालीन साहित्य का सृजन हुआ है, है ना? तो पहला देखेंगे बघेली, ब्रजभाषा, अवधी, भोजपुरी। इन चारों में से आपको बताना है कि क्या आंसर होगा। तो जो इसका आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका बी, ब्रजभाषा। क्या हो जाएगा? ब्रजभाषा इनका आंसर इसका हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस बोली में कृष्ण काव्य और रीतिकाल साहित्य, साहित्य का सृजन हुआ है? तो ब्रजभाषा में। देखिए अगला क्वेश्चन, व्याकरण अनुवाद विधि के स्थान पर द्वितीय भाषा शिक्षण की वैज्ञानिक पद्धति की आवश्यकता सर्वप्रथम किसने प्रतिपादित की? तो बताना है आपने, आपको अरस्तु ने, जॉन विलियम्स ने या जॉन केमिनियम नियस ने या फिर जॉर्ज बेटिंग ने। तो ये इसका जो उत्तर हो जाएगा आपका ये हो जाएगा सी, जॉन केमिनियस, ठीक है, इसका उत्तर यहाँ पे ये हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, वाइगोत्स्की के विचारों पर आधारित कक्षा खालिस्तान पर सबसे अधिक बल दिया जाता है। वाइगोत्स्की की बात आ रही है, देखिए जरा चारों ऑप्शन को पढ़ते हैं। कविता दोहराने, कहानी सुनने, कार्य पत्रकों और परस्पर अंतः क्रिया। तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा परस्पर अंतः क्रिया, ये लास्ट वाला इसका उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, व्याकरण शिक्षण की उपयुक्त विधि है। तो व्याकरण शिक्षण की उपयुक्त विधि कौन सी है? आगमन है, आगमन निगमन है, निगमन है, पुस्तक विधि है। तो व्याकरण के लिए तो आगमन भी और निगमन भी दोनों ही विधि आवश्यक होगी, इसलिए इसका जो उत्तर हो जाएगा आगमन निगमन विधि। भाषा के मूल्यांकन में सामूहिक चर्चाएं अधिकतर सफल नहीं होती हैं क्योंकि, चारों ऑप्शन पढ़ेंगे क्यों नहीं होती हैं। विषय को समझने में समय के बचत, समय की बचत कराती है। दूसरा, शिक्षक की ऊर्जा की बचत कराती है, गलत। शिक्षक को यह आकलित करने का अवसर देती है कि बच्चे की भाषा का क्या स्वरूप है। और लास्ट में है सभी छात्र सामूहिक चर्चा में शामिल नहीं होते। तो ये यहाँ पे गलत ऑप्शन हो जाएगा, ये हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे तो सारे सही ऑप्शन हो जाएंगे। विषय को समझने में समय की बचत, तो यहाँ पे इसका जो उत्तर हो जाएगा ये लास्ट वाला हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, खालिस्तान भाषा की कक्षा में शिक्षक शिक्षण सामग्री के रूप में सहायता सहायक नहीं है। तो शिक्षण सा, सामग्री के रूप में सहायता नहीं है, तो ये पत्र पत्रिक पत्रिकाएँ, पाठ्य चर्चा, सहगामी क्रियाएं, ये सभी उपयोगी होंगी, परंतु टेबल और कुर्सी क्या होगी, शिक्षण सामग्री के रूप में हम इसको उपयोग नहीं कर सकते या इसको उपयोगी नहीं मान सकते हैं ना, इसको अलग हटके मानेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से प्रबलन सिद्धांत क्या कहता है? प्रबलन प्रबलन सिद्धांत क्या कहता है? इन चारों में से आपको बताना है। सीखने का आधार आवश्यकता की पूर्ति है, सीखने का आधार विचारों में परिवर्तन लाना है, या फिर तीसरा सीखने का आधार मानसिक व शारीरिक विकार विकार है, या फिर चौथा है सीखने का आधार केवल शारीरिक विकार है। तो इसका जो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे, इसका उत्तर हो जाएगा पहला, सीखने का जो वन मिनट, सीखने का आधार आवश्यकता की पूर्ति है, ये इसका यहाँ पे उत्तर हो जाने वाला है। ठीक है मित्रों, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, देवनागरी लिपि अन्य लिपियों की अपेक्षा कहीं अधिक क्या होती है? कहीं अधिक वैज्ञानिक, ध्वन्यात्मक तथा कलात्मक, या फिर दूसरा ध्वन्यात्मक, तीसरा कलात्मक, फिर भावात्मक। तो इसका आंसर क्या होगा बताइए? तो इसका आंसर पहला ही होगा। इस देवनागरी लिपि अन्य लिपियों की अपेक्षा कहीं अधिक वैज्ञानिक, ध्वन ध्वन्यात्मक और कलात्मक होती हैं। अगला क्वेश्चन है, संप्रेषण की कुशलता बढ़ती है। संप्रेषण की कुशलता बढ़ती है धन से, अंतःक्रिया से, अनुभव से, प्रशिक्षण से। चलिए इसमें बताना है आपको उत्तर कि कैसे बढ़ती है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा डी। क्या हो जाएगा? डी इसका आंसर हो जाएगा प्रशिक्षण से। संप्रेषण की कुशलता बढ़ती है प्रशिक्षण से। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। अगला क्वेश्चन है, बच्चों में सीखने से होने वाला प्रभावपूर्ण परिवर्तन कौन सा मान्य है? तो इन चारों में बताना है कि कौन सा प्रभावपूर्ण परिवर्तन है भाई। पहला, व्यक्तिगत प्रेरणाओं में परिवर्तन, मूल प्रवृत्तियों में परिवर्तन, व्यवहार परिवर्तन और सामाजिक परिवर्तन। तो इन चारों में जो परिवर्तन होगा वो होगा व्यवहार में परिवर्तन। ये प्रभावपूर्ण परिवर्तन है। बच्चों में सीखने से होने वाला प्रभावी प्रभावपूर्ण जो परिवर्तन है वो क्या होगा? व्यवहार में परिवर्तन। अगला क्वेश्चन है, भाषा का प्रमुख कार्य क्या है? भाषा का कार्य आपको बताना है यहाँ पे। तो भाषा के कार्य क्या है? पहला पढ़ते हैं अपन, कि भाषा बालक में ज्ञान प्राप्ति हेतु एक माध्यम की भूमिका निभाता है, बिल्कुल सही। दूसरा, भाषा बालक को समाज की में जोड़ने का कार्य करती है, बिल्कुल सही। और तीसरा है, भाषा बालक को भावी तथा विचारों की अभिव्यक्ति सिखाता है, बिल्कुल सही। तो ये तीनों ही ऑप्शन सही हो जाएंगे, मतलब कि यहाँ पे क्या होगा, इसका आंसर उपरोक्त सही हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं हम। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से मनोवैज्ञानिक दृष्टि से शिक्षा की सार-, सार्वभौमिक प्रक्रिया खालिस्तान है। तो सार-, शिक्षा की सार्वभौमिक प्रक्रिया क्या है? तो अ-, ये स्मरण है, अधिगम है, विस्मरण है या स्मरण एवं विस्मरण। तो इसका जो उत्तर हो जाएगा ये होगा अधिगम। अधिगम इसकी क्या होगी? मनोवैज्ञानिक दृष्टि से शिक्षा की सार्वभौमिक प्रक्रिया है अधिगम, ठीक है, तो याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से इकाई योजना खालिस्तान पर आधारित नहीं होती है। इकाई योजना खालिस्तान पर आधारित नहीं होती है, तो इसका उत्तर होगा आपका इकाई योजना प्रस्तावना पर आधारित नहीं होती है, ठीक है। बाकी सब ऑप्शन आपके गलत हो जाएंगे, ये इसका सही ऑप्शन हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, पाठ्य योजना तैयार करने के पीछे शिक्षक का उद्देश्य होता है। पाठ्य योजना तैयार करते समय शिक्षक का उद्देश्य क्या होता है? छात्र को व्यस्त, व्यस्त रखना, प्रभावी शिक्षण, अनुशासन बनाए रखना, या फिर शिक्षक का अपने कार्य से छुटकाना, छुटकाना पाना, छुटकारा है छुटकारा पाना। तो चलिए यहाँ पे आंसर बताना है, पाठ्य योजना तैयार करने के पीछे शिक्षक का उद्देश्य क्या होता है? ये होता है प्रभावी शिक्षण। क्या होता है? प्रभावी शिक्षण होता है, इसका आंसर हो जाएगा।